Hey, what's up guys, this is Neeraj and now you are watching your favorite channel Official N twenty four, बोले तो Neeraj Official. इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं बड़े ही काम की चीज, छोटी सी चीज है लेकिन बहुत ही काम में आने वाली चीज है। फोल्डर को अपन कैसे हाइड कर देंगे, वो भी बिना हिडन वाले फीचर में जाए हुए, वो चीज अपन देखेंगे। और साथ में छोटा सा एक ट्रिक और है, वो भी अपन देखेंगे। पूरा वीडियो देखिएगा और बने रहिए चैनल के साथ में। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं, आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको नए नए वीडियो मिलेंगे, छोटी छोटी ट्रिक्स जो बहुत काम में आने वाली हैं। computer की ये ट्रिक्स आपको पता होनी चाहिए, ऐसी ट्रिक्स मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो चलिए अपन बताते हैं सबसे पहले कि फोल्डर को हाइड कैसे करना है, जो कि सबको आता है। राइट क्लिक कीजिए, प्रॉपर्टी में जाइए और हिडन पे कर दीजिए, बस हो गया जी हिडन। लेकिन एक और तरीका है जो कि आप बिना हिडन में जाए हुए भी उस आइकन को हिडन कर सकते हैं, वो दिखेगा नहीं वहां पे। तो ये कैसे करेंगे ये अपन अभी प्रैक्टिकली देखेंगे लाइव। और उसके साथ में दूसरी चीज मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप डिस्क में पार्टीशन करना नहीं जानते हैं, आप देखते हैं कि कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके उससे अपन डिस्क में पार्टीशन बनाएं, तो मैं आपको बहुत ही सिंपल आसान सा तरीका बताऊंगा जिससे आप अपनी डिस्क में पार्टीशन बना सकते हैं, यानी कि हार्ड डिस्क में पार्टीशन बना सकते हैं। Drive D E B F G H जो भी आप लेना चाहें वो ले सकते हैं।
तो चलिए सबसे पहले अपनी शुरुआत करते हैं फोल्डर हिडन की, कि हिडन किस तरीके से करेंगे। उम्मीद है आपको यह पता होगा कि नया फोल्डर बनाने का शॉर्टकट की क्या है, वो है कंट्रोल शिफ्ट और एन। इससे क्या होता है कि आप न्यू फोल्डर बना सकते हो। नया फोल्डर यहाँ पे बन गया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस फोल्डर में कि ये जो फोल्डर है, ये फोल्डर को अपन हाइड करेंगे। सबसे पहले इसको रीनेम करेंगे। एफ टू इसकी शॉर्टकट फंक्शन की होती है रीनेम करने की। मैंने एफ टू प्रेस किया एल्ट के साथ में, एल्ट की दबा के जीरो वन सिक्स जीरो ये कोड होता है। ये क्या होता है कि कोई भी रिटर्न में नहीं आता यहाँ पे कुछ भी, और मैं कर देता हूँ एंटर। तो ये फोल्डर का नाम हाइड हो गया है, यानी कि फोल्डर तो यहाँ पे है लेकिन नाम उसका हाइड हो गया। अब अपन करते हैं इस पर राइट क्लिक और जाते हैं इसकी प्रॉपर्टी में। यहाँ पे हिडन का ऑप्शन है, यहाँ से भी कर सकते हैं, लेकिन अपन यहाँ से नहीं करेंगे। अपन जाएंगे कस्टमाइज में और इसका आइकन में जाएंगे। आइकन आप देख रहे हैं कि बहुत सारे यहाँ पे खूब सारे आपको आइकन दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अपन यहाँ पे कुछ ये जो ब्लैंक स्पेस जो दिख रहे हैं आपको, ये ब्लैंक स्पेस भी एक आइकन का एक हिस्सा है कि यहाँ से आप आइकन चूज कर सकते हैं। ये भी एक आइकन ही है जो कि हिडन है। अपन यहाँ से ये मैंने आइकन चूज किया, इसको कर दिया मैंने अप्लाई और ओके। ये लीजिए यहाँ पे एक ब्लैक मैंने ये चूज किया, यहाँ पे ब्लैक आ गया। लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि नहीं ब्लैक नहीं आए, कुछ अलग कलर में आए, तो फिर से आप जाइए यहाँ पे चेंज आइकन, यहाँ पे जाइएगा, कोई दूसरा चूज कर लो। मतलब यहाँ से आप कर सकते हैं फोल्डर को, ये कंप्लीटली हिडन हो गया। मैंने यहाँ पे अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे फोल्डर है लेकिन वो दिख नहीं रहा है।
डेस्कटॉप पे कहीं नहीं दिख रहा, लेकिन जब मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा तो यहाँ पे ये दिखाई देगा कि यहाँ पे ये फोल्डर है। यहाँ ऐसे मैं इस पे क्लिक करा के इसको कहीं दूसरी जगह शिफ्ट कर सकता हूँ। मैंने यहाँ रख दिया इसको, तो अब मैं ये फोल्डर जब माउस इसके ऊपर आएगा तो ये दिखेगा, अदरवाइज नहीं दिखेगा। डबल क्लिक करूंगा, फोल्डर ओपन हो जाएगा। फोल्डर सही है, वैसे ही काम कर रहा है जैसे कि होना चाहिए।
जैसा कि आपने देखा कि फोल्डर को अपन इस तरीके से हिडन कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम डिस्क पार्टीशन की। तो पार्टीशन अपन कैसे करेंगे वो भी चलिए देख ही लेते हैं।
तो चलिए अब अपन डिस्क पार्टीशन की बात करते हैं। डिस्क पार्टीशन कैसे करना है, तो उसके लिए अपन जाते हैं, सबसे पहले आपको जाना है my computer में। My computer में जाके आप देखिएगा कि यहाँ पे my computer, अब इस पर राइट क्लिक करके मैनेज में अपन जाएंगे। मैनेज में जाने के बाद में डिस्क मैनेजमेंट आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। डिस्क मैनेजमेंट में अपन जाएंगे। डिस्क मैनेजमेंट में जाने के बाद में जिस भी ड्राइव से आपको स्पेस निकालना है वो आप कर सकते हैं। यहाँ पे राइट क्लिक करूंगा मैं, जैसे बिजनेस में से मेरे को निकालना है, मैं कर रहा हूँ श्रिंक वॉल्यूम। श्रिंक वॉल्यूम करूंगा, थोड़ा सा आपका टाइम लगेगा। जैसे मैंने यहाँ पे दे दिया कि पच्चीस हजार, ये मेरे को इतना डेटा यहाँ से निकालना है। ये एम बी, ये एक एम बी आपको लिखनी है कि कितना जी बी आपको इससे अलग स्पेस चाहिए, एक अलग से ड्राइव बनाना चाहते हैं आप। मैं कर रहा हूं इसको श्रिंक, ये करते एक अनअलोकेटेड स्पेस आ गया जिसको अलॉट नहीं किया हुआ है, twenty four point four two G B ये स्पेस आ गया जो आपको यहाँ पे डिस्प्ले नहीं करेगा, कहीं भी डिस्प्ले नहीं कर रहा है। लेकिन मैं इसको अलॉट कर देता हूँ, मैं देता हूँ न्यू सिंपल वॉल्यूम, ये दिया मैंने, कर दिया नेक्स्ट, फिर से नेक्स्ट। अब यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि ए और बी पहले फ्लॉपी और उसके लिए रिजर्व होते थे, लेकिन अब यहाँ पे आपके पास भी ये ऑप्शन आता है कि आप ये भी असाइन कर सकते हो, ए और बी भी आप वॉल्यूम दे सकते हो। जैसे कि मैं दे देता हूँ यहाँ पे ए, ए वॉल्यूम दिया मैंने, कर दिया नेक्स्ट। इसका नाम अपन कर देते हैं जस्ट now, just simple कि आपको याद रहे कि देख सकें। इसको कर दिया नेक्स्ट और नेक्स्ट। ये करते ही ओपन होता है, एक बार डिस्क बनते ही ये ओपन हो गई। आप देख रहे हैं कि अब अपन यहाँ पे देखेंगे कि सी से पहले भी एक ड्राइव बन गई है twenty four point three G B. ये अपन ने अभी अभी बिजनेस में से अपन ने निकाला था, तो बिजनेस का स्पेस कम हो गया और ये यहाँ पे ए के अंदर ऐड हो गया है, यानी एक ये नया वॉल्यूम बन गया। बहुत ही सिंपल आसान से तरीके से अपन बना सकते हैं इस स्टेप को फॉलो करते हुए।
तो आपने यहाँ पे ये चीज देख ली है कि डिस्क का पार्टीशन कैसे हो रहा है। यहाँ पे ये चीज भी बहुत ही सिंपल आसान से तरीके से अपन ने करके दिखाई है। तो ये था आज के वीडियो का मसाला। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से कर लेना। नए वीडियो में मिलते हैं फटाफट, जरूर से। धन्यवाद।